Hello everyone, welcome to my channel Udaan sapno ki। बेटा आज हम करेंगे आपकी क्लास सेवेंथ की विज्ञान की वर्कशीट। आपकी वर्कशीट नंबर वन है जो कि सात अप्रैल की है। यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। पादपों में पोषण, तो पोषण के बारे में पढ़ेंगे हम। रचना अपने माता पिता के साथ पिकनिक पर गई थी। भोजन लेने के दौरान उसने अपने बड़े भाई राहुल से पूछा कि पौधे अपना भोजन कैसे लेते हैं। राहुल ने उन्हें पौधों में पोषण के बारे में समझाया। भाई उसने क्वेश्चन किया, तो चलिए, जो सभी जीव हैं उनको भोजन की आवश्यकता होती है। क्यों होती है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण जो होते हैं वो हमारे भोजन के घटक होते हैं। ठीक है, यानी कि खाने के घटक होते हैं। भोजन के ही घटक हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं, इसलिए हम इन्हें क्या कहते हैं? पोषक कहते हैं। पोषक मतलब हमारी बॉडी में हाइट के लिए, हमारी आँखों के लिए और बहुत सारी चीज़ों के लिए अलग-अलग पोषक तत्व चाहिए होते हैं, तो ये सारे बहुत ज़रूरी होते हैं। केवल पादप ही ऐसे जीव हैं जो जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज की सहायता से अपना भोजन बना सकते हैं। ये पौधे द्वारा भोजन तैयार करने के लिए कच्ची सामग्री है। देखिए, आप जब अपने घर में या आपकी मम्मी जब खाना बनाती है, मान लीजिए आपने मैगी बनाई, तो मैगी के लिए आपको पानी चाहिए, गैस चाहिए, बहुत सारी चीज़ें चाहिए ना। तो वैसे ही पौधों को अपना खाना बनाने के लिए जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज चाहिए। तो फिर इन सब की हेल्प से वो अपना खाना बना लेते हैं और अपना खाना खुद बनाते हैं। पोषण, पोषण क्या है? किसी जीव द्वारा भोजन ग्रहण करने और शरीर द्वारा उसके उपयोग की विधि को हम पोषण कहते हैं। मतलब अब हमने खाना खाया, खाना खाने के बाद जो हमारी बॉडी है, जो हमारा शरीर है, वो क्या करता है, जो भी पोषक तत्व है उनको बॉडी के अंदर ले लेता है। ठीक है, तो वो हमारा क्या कहलाएगा? पोषण कहलाएगा। ठीक है, किस, ठीक है, मतलब खाना खाने से लेके हमारी बॉडी में जो यूज़ हो गया उसको हम पोषण कहते हैं। इसके बाद देखिए, पोषण जो है वो आपके दो प्रकार के हैं, स्वयंपोषी और विषमपोषी। स्वयंपोषी मतलब खुद, विषम मतलब दूसरा। स्वयंपोषी पोष, वो पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, खुद बनाते हैं, किसी और की ज़रूरत नहीं होती, तो स्वयंपोषी कहते हैं। जैसे पादप, पौधे जो भी हैं वो अपना भोजन खुद बनाते हैं। फिर विषमपोषी क्या है भाई? पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना जीव पौधों यानी कि पौधों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं। इसमें क्या करते हैं, जीव पौधा जो खाना बनाता है उसी को खाने को हाँ, दू, जो दूसरा खाता है, किसी और का खाना बनाया हो किसी और ने खा लिया, तो वो क्या कहलाएगा? विषमपोषी कहलाएगा। ठीक है, यानी कि पौधों से बना जो खाना है वो जीव ने खा लिया, जानवर ने खा लिया। तो सभी जंतु एवं अधिकतर जीव जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं हमारे विषमपोषी। अब जैसे देखो बेटा, गाय, गाय ने घास को खाया, तो भाई घास जो है वो तो पौधा है ना। ठीक है, अब शेर है, शेर ने किसी और जानवर को खाया, किसी और जीव को खाया, तो इसने अपना खाना बनाया थोड़ी ना है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, पौधों द्वारा भोजन के तैयार करने के लिए कच्ची सामग्री कौन-कौन सी है? तो आप यहाँ से लिखेंगे, ठीक है, जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज, यहाँ तक लिख के ये पौधे द्वारा भोजन तैयार करने के लिए कच्ची सामग्री है। तो ये बेटा फर्स्ट का आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो मैंने ब्लू पर्पल उससे लाइन किया है वो आपको आंसर लिखना है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, पोषण किसे कहते हैं? ठीक है, पोषण आप यहाँ से लिखिएगा, किसी जीव द्वारा भोजन ग्रहण करने और शरीर द्वारा उसका उपयोग की गई विधि को हम पोषण कहते हैं। ये आपके सेकंड का आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए थर्ड देखते हैं, स्वपोषी के दो उदाहरण लिखिए। तो बेटा स्वपोषी में तो पौधे आ गए, ठीक है, पौधे और कुछ जीवाणु, कुछ जीवाणु, ठीक है, और शैवाल। मैं आपको तीन एग्जाम्पल बता दिए, आप कोई सा भी लिख सकते हैं, शैवाल, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, आंसर थर्ड। चलिए फोर्थ क्या है भाई, विषमपोषी। विषमपोषी में तो आप कुछ भी लिख लीजिए, गाय, शेर, मानव, कुछ भी, ठीक है, जो दूसरों का खाना खाते हैं। तो यहाँ होती है आपकी वर्कशीट कंप्लीट। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.